बिहार के वैसाली में सीमांचल एक्स्परेस हाथत्रा के बाद कॉंग्रेस सद्यक्स राहूल गांडिय ने ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि पीडित परिवारों के पृति हम अपने गहरी समेदना ब्यक्त करते आया, उन्होंने अस्थानीय कॉंग्रेस कारेकरताओं से अन मद रेलवे के परवक्त राजेस कुमार ने बताया कि जेनरल सेनी की एक डब्बे AC कलास के एक डब्बा B3, सिलीपर कलास के तीन डब्बे S8, S9 और S10 चार्ट डब्बे पत्री से उतर गए मिली जानकारी के रेलवे ने कहा कि तेन हाथसे में साथ लोग की मौत हुई जबकि 24 लोग घायल हुए है हाथसे में घायलों की स्तीती को देखते हुए मिर्तक की संक्या बढ़ने की भी अन्मान लगाया जा रहा है हाथसे के वक्त सिमांचल एक्सप्रेस तीजगती से चल रही थी घटना अस्तल पर सोनपूर और बरावनी से भी डॉक्टरों को भेज दिया गया है रात और बचावकार अभी घटना अस्तल पर मौजूद है हालाके इस घटना की जानकारी के लिए सोनपूर, हाजीपूर और बरावनी ने हेल्प लाइन नंबर भी जारी किया है इस घटना की सुचना मिलते हैं बिहार के मुख मंतरी नितीस कुमार ने दुख जताया और परसासन को आदेश दिया कि हर संभव मदत की जाए सीमांचल एक्सप्रेस हाथसे पर सीम ने काया कि डॉक्टरों के टीम मेडिकल वैन के साथ रावाना की जा चुकी है इसके अलावा NDRF के टीम भी रावत और बचाओ कारे में लगी हुए रेल्वे बोट के चेर्वन वीके यादो भी घटना स्वाल पर जाकर जाय जालिये इसको लेकर पटना, समस्तिपूर, सोनपूर और हाजिपूर समेत सभी रेल्वे स्टेसर पर हेल्फ लाइन नमबर जारी किया गया है बूरो रिपोर्ट निउज ऑपरेशन